Welcome to Dream KBC GK. दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका Dream KBC GK चैनल में। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर भारत और विश्व के प्रसिद्ध पुस्तक और साहित्य से संबंधित जनरल नॉलेज के सामान्य ज्ञान के 50 अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आए हो। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगता है, नॉलेजेबल लगता है, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगता है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पर नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहेगी। दोस्तों वीडियो अंत तक देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना। यहाँ पे मैंने वही क्वेश्चन लिए जो आपकी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 151, हिंदी रंगमंच का जनक किसे कहा जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कई एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो इस क्वेश्चन का उत्तर है भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र को हिंदी रंगमंच का जनक कहा जाता है और आदि आधुनिक हिंदी साहित्य के पितामह भी कहा जाता है। और भारतेंदु हरिश्चंद्र का जन्म 9 सितंबर 1850 में उत्तर प्रदेश के वाराणसी में हुआ था। और भारतेंदु हरिश्चंद्र की सबसे प्रसिद्ध रचना अंधेर नगरी और भारत दुर्दशा, ये दो इनकी सबसे प्रसिद्ध रचना है, अंधेर नगरी और भारत दुर्दशा, ये दोनों रचनाओं का नाम आपको याद रखना है। Question number 152, revolution 2020 love corruption ambition. Revolution 2020 love corruption ambition के लेखक कौन है? अगर आपको बताओ तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। तो इस क्वेश्चन का चेतन भगत। तो revolution 2020 love corruption ambition Chetan Bhagat की प्रसिद्ध रचना है। तो इसके अलावा five point someone, the three mistakes of my life, half girlfriend Chetan Bhagat की सबसे प्रसिद्ध रचनाएं हैं। Question number 150, the rape of the lock, the rape of the lock के लेखक कौन है? तो इसकी अलेक्जेंडर पोप की रचना है the rape of the lock. Question number 154, Madhushala किसकी कृति है? तो इस क्वेश्चन का हरिवंश राय बच्चन की रचना है मधुशाला। चलते हैं अगले क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर 155, लोग भूल गए हैं, लोग भूल गए हैं किसकी रचना है? तो इसकी रघुवीर सहाय की रचना है लोग भूल गए हैं। क्वेश्चन नंबर 156, असमिया भाषा में मुद्रित प्रथम पुस्तक के लेखक कौन थे? तो इस क्वेश्चन आत्माराम शर्मा। तो असमिया भाषा में मुद्रित प्रथम पुस्तक के लेखक थे। दोस्तों यहाँ पे पूरे 50 क्वेश्चन को कवर किया गया। यहाँ पे जैसे जैसे आगे जाएंगे वैसे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते रहेंगे। दोस्तों इससे पहले भी मैंने भारत और विश्व के पुस्तक और उसके लेखक से संबंधित 50-50 क्वेश्चन के तीन वीडियोस डाले थे। ये पार्ट फोर है, तो ये पूरे 500 क्वेश्चन का सीरीज रहेगा। तो इससे पहले के पार्ट आपने नहीं देखे तो सारे पार्ट की लिंक मैंने इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दी है, वहां जाके आप देख सकते हो। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपकी एग्जाम में कोई ना कोई क्वेश्चन आपको अवश्य देखने को मिला।
Question number 157 Guru Nanak का जीवन परिचय किस सिख गुरु ने लिखा था? तो इस क्वेश्चन गुरु अर्जुन देव ने लिखा था गुरु नानक का जीवन परिचय। क्वेश्चन नंबर 158 वाल्मीकि द्वारा, महर्षि वाल्मीकि द्वारा रचित रामायण में कितने श्लोक है? तो इस क्वेश्चन चौबीस हज़ार श्लोक है। तो वाल्मीकि को संस्कृत साहित्य के आदि कवि कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 159 हिंदुओं के कुल कितने पुराण है? तो इस क्वेश्चन अठारह पुराण है, हिंदू धार्मिक मान्यता। Question number 160 communist manifesto किसकी रचना है? तो इसकी कार्ल मार्क्स की रचना है communist manifesto. Question number 161 the free voice on democracy culture and the nation किसकी पुस्तक रचना है? The free voice on democracy culture and the nation. तो इसकी रव, रवीश कुमार की प्रसिद्ध रचना है the free voice on democracy culture and the nation. Question number 162 Azadi freedom fascism fiction किसकी रचना है? इसकी अरुंधति रॉय की रचना है Azadi freedom fascism fiction. Question number 163 five point someone what not to to the call centre किसका उपन्यास है? तो इसके पीछे चेतन भगत का प्रसिद्ध उपन्यास है five point someone what not to the call centre. Question number one six the three mistakes of my life तो 2008 में प्रकाशित हुई थी, किसकी पुस्तक रचना है? तो इसके पीछे चेतन भगत की प्रसिद्ध पुस्तक रचना है three the the three mistakes of my life. इसके ऊपर एक बॉलीवुड में मूवी भी आई थी काई पो छे, तो सुशांत सिंह राजपूत थी, राजपूत की थी। Question number one sixty five one Indian girl तो 2016 में आई थी पुस्तक रचना द गर्ल इन रूम 105 the one arranged murder, one arranged murder किसकी लोकप्रिय रचना है? तो इसके चेतन भगत की लोकप्रिय रचना है। तो चेतन भगत की सारी पुस्तक रचनाएं प्रसिद्ध होती है, विश्व प्रसिद्ध होती है, तो उनकी सारी पुस्तक रचनाएं का आपको नामों को पता होना चाहिए। केबीसी में यहाँ पे यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। Question number 166 exam warriors Sakshi Bhav convict action और ज्योति पुंज के लेखक कौन है? तो इसकी नरेंद्र मोदी की प्रसिद्ध रचना है एग्जाम वॉरियर, साक्षी भाव, कन्विक्ट एक्शन और Jyoti Punj. Question number 167 changing India collateral and financial plumbing और demonetisation the economist speak किसकी रचना है? तो changing India collateral and financial plumbing और demonite demonetisation the economist speak किसकी रचना है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इस क्वेश्चन का डॉक्टर मनमोहन सिंह की रचना है।
Question number 168 India economic reform and development India economic reform and development किस प्रधानमंत्री की पुस्तक रचना है? इसके डॉक्टर मनमोहन सिंह की प्रसिद्ध पुस्तक रचना है the India economic reform and development. Question number one sixty the coalition years 1996 2012 the coalition years 1996 2012 किताब किसने लिखी है? तो इसके प्रणब मुखर्जी द्वारा लिखित रचित है। तो रिसेंटली प्रणब मुखर्जी का देहांत हो गया था। तो प्रणब मुखर्जी के बारे में आपको डिटेल में पता होना चाहिए। तो आपकी आने वाली कोई भी एग्जाम में प्रणब मुखर्जी के ऊपर क्वेश्चन आने की पूरी संभावना होती है। Question number 170 the democratic the democratic decade the Indira Gandhi years किताब किसने लिखी है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस प्रणब मुखर्जी द्वारा रचित है the dramatic decade the Indira Gandhi years. Question number one seventy the the turbulent years 1980 1996 किताब किसने लिखी है? तो इसके प्रणब मुखर्जी द्वारा रचित है। Question number 172 Adolf Hitler की आत्मकथा का नाम क्या है? तो इसकी मिन काम्प या हिंदी में मेरा संघर्ष एडोल्फ हिटलर की आत्मकथा है। Question number 173 the wealth of nation the wealth of nation किसकी प्रसिद्ध रचना है? तो इसकी एडम स्मिथ तो एडम स्मिथ की प्रसिद्ध the wealth of nation. Question number 174 Republic किसकी विश्व प्रसिद्ध रच, पुस्तक रचना है? The the Republic के रचनाकार कौन है? तो इसकी प्लूटो है द रिपब्लिक के रचनाकार। क्वेश्चन नंबर 170 प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की प्रमुख रचनाएँ कौन कौन सी है? तो हमारे देश के भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र राजेंद्र प्रसाद, जिसे अजात शत्रु के नाम से जाना जाता है। महात्मा गांधी ने उनको अजात शत्रु का उपनाम दिया था। तो इस क्वेश्चन का उत्तर आत्मकथा, बाबू के कदमों में बाबू, India divided, Satyagraha at Champaran, Gandhi ji की देन, भारतीय संस्कृति व खादी का अर्थशास्त्र, खादी का अर्थशास्त्र। तो ये सारी पुस्तकें के नाम आपको याद रखना है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद यहाँ से आपके एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए, पूछे भी जाते हैं। Question number one seventy Ajatashatru doctor Rajendra Prasad को किस वर्ष भारत रत्न से नवाजा गया था? तो इस क्वेश्चन का 1962। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद एकमात्र ऐसे राष्ट्रपति थे जो दो कार्य के काल के लिए राष्ट्रपति बने थे और सबसे लंबा कार्यकाल डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का था राष्ट्रपति के रूप में। क्वेश्चन नंबर 177 अंधकार युगीन भारत, अंधकार युगीन भारत मनु एंड याज्ञवल्क्य और हिंदू पॉलिटी के रचनाकार कौन है? तो इसके काशी प्रसाद जायसवाल, अंधकार युगीन भारत, मनु एंड याज्ञवल्क्य और हिंदू पॉलिटी के रचनाकार है।
क्वेश्चन नंबर 170 प्रेमचंद का कौन सा प्रसिद्ध उपन्यास हिंदी का प्रथम मौलिक एवं युगांतरकारी उपन्यास माना जाता है? तो इस क्वेश्चन सेवा सदन, सेवा सदन हिंदी का प्रसिद्ध उपन्यास, हिंदी का प्रथम मौलिक एवं युगांतरकारी उपन्यास माना जाता है सेवा सदन, जो बाजार उष्ण का हिंदी अनुवाद था Seva Sadan. Question number 179 Premchand की पहली मौलिक कहानी जो सन 1907 में जमाना में प्रकाशित हुई थी, किस नाम से जानी जाती है? तो इसके संसार का अनमोल रतन नाम से जानी जाती है। प्रेमचंद की पहली मौलिक कहानी 1907 में जमाना में प्रकाशित हुई थी, तो संस्कार संसार का अनमोल रतन के नाम से जानी जाती है। क्वेश्चन नंबर 180 प्रेमचंद को प्रेमचंद नाम किसने दिया था? तो इस क्वेश्चन दया नारायण निगम ने दिया था प्रेमचंद को प्रेमचंद नाम। क्वेश्चन नंबर 181 मुंशी प्रेमचंद का पहला कहानी संग्रह सप्त सरोज कब प्रकाशित हुआ था? तो इस क्वेश्चन अठारह सौ सत्रह, एटीन सेवनटीन में प्रकाशित हुआ था मुंशी प्रेमचंद का पहला कहानी संग्रह Sapta Saroj. Question number one eighty वर्ष 1907, 1907 में प्रकाशित मुंशी प्रेमचंद का पहला विधवा विवाह पर आधारित हिंदी उपन्यास कौन सा है? तो मुंशी प्रेमचंद का पहला विधवा विवाह पर आधारित हिंदी उपन्यास कौन सा है? अगर आपको पता हो तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो इस क्वेश्चन प्रेमा है जो 1907 में प्रकाशित हुआ था। क्वेश्चन नंबर 183 प्रेमचंद की पहली मौलिक कहानी जो 1907 में जमाना में प्रकाशित किस नाम से जानी जाती है? ये क्वेश्चन संसार का अनमोल रतन, अनमोल रतन रिपीट हुआ है, क्षमा चाहते हैं। क्वेश्चन नंबर 184 रानी केतकी की कहानी, रानी केतकी की कहानी की भाषा को कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है? तो खड़ी बोली। रानी केतकी की कहानी खड़ी बोली में रचित है। क्वेश्चन नंबर 185 हिनीलस पत्रिका कादम्बिनी, पत्रिका कादम्बिनी के संतापक संपादक कौन थे? तो इसके राजेंद्र अवस्थी कादम्बिनी के संपादक है। क्वेश्चन नंबर 186 अशोक के फूल, अशोक के फूल निबंध संग्रह के रचनाकार कौन है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसके पीछे हजारी प्रसाद द्विवेदी अशोक के फूल निबंध संग्रह के रचनाकार है। क्वेश्चन नंबर 187 गागर में सागर, गागर में सागर प्रसिद्ध का, काव्य संग्रह भरने का कार्य किस कवि ने किया है? तो इस क्वेश्चन का तो बिहारी लाल, तो बिहारी लाल की प्रसिद्ध काव्य संग्रह है गागर में सागर। क्वेश्चन नंबर 188 सांच बरा, बराबर तप नहीं, सांच बराबर तप नहीं और झूठ बराबर पाप, इस पंक्ति के रचयिता कौन है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये।
तो इस क्वेश्चन संत कबीर द्वारा रचित है, साँझ बराबर तप नहीं, झूठ बराबर पाप। Question number 189, voice, यहाँ पे वाइस है, वाइस, वॉइस नहीं है, समझ आता है, wise and otherwise, wise and otherwise किसकी किताब है? तो इस सुधा मूर्ति की प्रसिद्ध रचना है wise and otherwise. Question number 190, every vote counts, every vote count the story of Indian election के लेखक कौन है? तो इसकी नवीन चावला की रचना है every vote counts the story of Indian election. चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। Question number 191, interpreter of Madlib, interpreter of Madlib 1999 में प्रकाशित हुई लघु कथा संग्रह की लेखिका कौन है? तो इसकी झुम्पा लाहिड़ी द्वारा रचित है interpreter of Madlib, Madlib. Question number one eight, the the namesake, the namesake movie आई थी झुम्पा ये इनके उपन्यास पे, विश्व प्रसिद्ध उपन्यास की लेखिका कौन है? तो इस क्वेश्चन का झुम्पा लाहिड़ी है द दी नेमसेक की लेखिका। तो इसके ऊपर मूवी भी आई थी, हॉलीवुड की बहुत ही प्रसिद्ध movie. Question number 193, Hercule Poirot और मिस मार्पल, अर्क्यूल प्वारो और मिस मार्पल किसके द्वारा रचित पात्र है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये। तो इसके अगाथा क्रिस्टी, तो अगाथा क्रिस्टी जो विलियम शेक्सपियर के बाद विश्व की सबसे प्रसिद्ध लेखिका है। याद रखना है, अगाथा क्रिस्टी क्रिस्टी के बारे में आपको पता होना चाहिए। इनके बारे में भी क्वेश्चन आते हैं, केबीसी में अभी तक नहीं आए तो इसमें भी इनके बारे में क्वेश्चन आ सकता है। जो जैसे कि विलियम शेक्सपियर है, उनके जितनी ही विश्व प्रसिद्ध है अगाथा क्रिस्टी, एक विश्व प्रसिद्ध अपराध की स्टोरी लिखती के नॉवल नॉवल उनके लिखे गए नॉवल उनके बहुत प्रसिद्ध, हिंदी में भी कुछ नॉवल का अनुवाद हुआ है। तो अगाथा क्रिस्टी विश्व प्रसिद्ध, विश्व की सबसे प्रसिद्ध लेखिका है। तो यहाँ पे अगाथा क्रिस्टी इनका उपनाम है, इनका मूल नाम Agatha Mary Clarissa Miller, Agatha Mary Clarissa Miller है, तो इनका उपनाम है Agatha Christie. Question number 194, Agatha Mary Clarissa Miller, Agatha Christie की प्रमुख रचनाएं कौन कौन सी है? तो आपको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन। तो इस क्वेश्चन मिस जैन मार्पल, तो ये खास कर जासूसी कहानी होती, मर्डर मिस्ट्री की सबसे प्रसिद्ध लेखिका है Agatha Christie. Miss Jane Marple, murder on the Orient Express, the murder of Roger Ackroyd और death on the Nile, the murder at the vicarage और partners in crime, the ABC murders, and then a there were none, and there there were none, the mouse trap, जो आप बॉलीवुड में एक क्लासिकल मूवी है, बहुत ही प्रसिद्ध है, द गुमनाम, गुमनाम मनोज कुमार की मूवी आपने देखी हो तो आपको पता होगा। गुमनाम मूवी जो मूवी आई थी वो इनकी एक उपन्यास पे आधारित थी, and then there were none. तो Gumnaam movie and then there were none movie उपन्यास पर आधारित थी, जो अगाथा क्रिस्टी द्वारा रचित है। Question number 195 Agatha Christie का पहला उपन्यास कौन सा था? तो इसके the mysterious affair at Styles, the mysterious affair at Styles Agatha Christie Christie द्वारा रचित पहला उपन्यास था, बहुत ही प्रसिद्ध हो गया था। Question number 196 the Ickabog, the Ickabog Ickabog किसकी विश्व प्रसिद्ध रचना है? रिसेंटली लॉन्च हुई है नवंबर 2020 में। तो इसे जेके रोलिंग, जेके रोलिंग इकाबोग ये रिसेंटली 2019 में नवंबर में लॉन्च हुई थी। जेके रोलिंग की बहुत ही प्रसिद्ध रचना है, जो हैरी पॉटर की सीरीज आती है उनकी रचिता है J K Rowling. Question number one ninety Das Kapital किसकी विश्व प्रसिद्ध रचना है? तो इसकी कार्ल मार्क्स की विश्व प्रसिद्ध रचना है Das Kapital. Question number one ninety eight मैं क्रांतिकारी कैसे बना? मैं क्रांतिकारी कैसे बना 1933 में प्रकाशित किसकी रचना है? तो इसकी राम विलास शुक्ला। तो राम विलास शुक्ला की प्रसिद्ध रचना है मैं क्रांतिकारी कैसे बना। क्वेश्चन नंबर 199 साठ वर्ष एक रेखांकन, साठ वर्ष एक रेखांकन किसकी आत्मकथानक रचना है? तो इसके सुमित्रा नंदन पंत। तो सुमित्रा नंदन पंत की प्रसिद्ध रचना है जो हिंदी भाषा में ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम कवि है सुमित्रा नंदन पंत। तो साठ वर्ष एक रेखांकन उनकी प्रसिद्ध आत्मकथानक रचना है। क्वेश्चन नंबर 200 और इस वीडियो का ये आखिरी क्वेश्चन है दोस्तों, कल्याण मार्ग का पथिक, कल्याण मार्ग का पथिक 1925 में प्रकाशित किसकी आत्मकथानक रचना है? तो इस क्वेश्चन स्वामी श्रद्धानंद की प्रसिद्ध रचना है कल्याण मार्ग का पथिक, जो 1925 में प्रकाशित हुई। दोस्तों यहाँ पे यह वीडियो समाप्त होता है। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो, नॉलेजेबल लगा हो, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगा हो, तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel dream KBC GK channel subscribe नहीं किया है, आप हमारी चैनल पे नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों दोस्तों हमारे Dream KBC GK का फेसबुक पेज भी है, आप फेसबुक पेज लाइक कर सकते हो, ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, वहाँ पे हम नॉलेज शेयर करते हैं। अब हमारा Dream KBC GK का टेलीग्राम चैनल भी आप टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो। अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं, आपकी स्टडी में हेल्प लगते हो, तो other social social media site भी हमें फॉलो कर सकते हो। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। मिलते हैं अगले वीडियो पे।